Tapetum का। Tapetum बहुत इंपॉर्टेंट लेयर है आपके लघु बीजाणुधानी का। ये क्या करती है, ये तो पोषण तो प्रदान करता है लघु बीजाणु या बीजाणुजन ऊतक को, इधर मातृकोशिका को, उसके साथ ढेर सारा और भी कार्य करता है। क्या करेगा, पहला तो आप इधर थोड़ा सा हम मिटा दें इसको, अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले सकते हैं। अब आपको मैं बता रहा हूँ Tapetum का कार्य क्या क्या Tapetum करता है। बहुत सिंपल है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, बाकी कुछ है नहीं। बस आप डर जाते हो, डरना नहीं है, डर के आगे जीत है। और वही प्रचार माउंटेन ड्यू वाला, पहाड़ से आप मत कूदिएगा ड्यू पी के, नहीं तो पता लगे वो तो पी के उड़ते हैं कुछ नहीं होता, आप पी के उड़ोगे तो सीधा आओगे ज़मीन पे, उसके बाद ज़मीन से फिर ऊपर चले जाओगे। हाँ, Tapetum, Tapetum का जो कार्य है, Tapetum के कार्य, function of tapetum. देखिए Tapetum जो है पहला काम तो करता है पोषण प्रदान कराएगा, पोषण प्रदान करता है। क्या करता है, पोषण प्रदान करता है। और क्या करता है दूसरा, एक हार्मोन है I A A, indole acetic acid, इसको कहते हैं ऑक्सिन, या हिंदी में बोलेंगे तो ऑक्सीन। इस हार्मोन को स्रावित करता है। इस हार्मोन को जब स्रावित करेगा तो क्या होगा, जो परागकण है उसका विकास बहुत तीव्र गति से होगा। तीसरा जो इसका काम है, ये कैलोज एंजाइम, कैलोज एंजाइम स्रावित करता है। कैलोज एंजाइम का काम क्या है, कैलोज एंजाइम जो परागकण या लघु बीजाणु बने होते हैं वो एक परत से ढके होते हैं, उसको कहते हैं कैलोज परत, जो लघु बीजाणुधानी के अंदर होती है। उस कैलोज परत को तोड़ने के लिए कैलोज एंजाइम कार्य करता है, जो निकलता कहाँ से, Tapetum से निकलता है। अगला क्या है, इसका चौथा जो कार्य है, Tapetum यूबिस, यूबिस कण का निर्माण करता है। क्या करता है, यूबिस कण का निर्माण करता है। ये कण क्या है, जो परागकण बनेगा लघु बीजाणुधानी के अंदर इस बीजाणुजन ऊतक या मातृकोशिका से अर्धसूत्री विभाजन के बाद, उसकी सतह के ऊपर छोटे-छोटे कण होते हैं जो परागण में, पॉलिनेशन में मदद करते हैं, उसका निर्माण करता है आपका, जो चिपचिपे होते हैं उसका निर्माण करता है कौन, Tapetum करता है। अंतिम जो इसका सबसे महत्वपूर्ण काम है, ये स्पोरोपोलेनिन, स्पोरोपोलेनिन नामक रासायनिक पदार्थ स्रावित करता है। स्पोरोपोलेनिन नामक रासायनिक पदार्थ स्रावित करता है। इस रासायनिक पदार्थ से जो परागकण है, परागकण है या लघु बीजाणु कण है, उसके बाह्य परत का निर्माण होता है। परागकण के बाह्य परत का निर्माण होता है, बाह्य परत का निर्माण होता है। स्पोरोपोलेनिन एक बहुत ही कठोर परत का निर्माण करता है, जिसकी वजह से परागकण मिनिमम तीस मिनट, मतलब कि कम से कम तीस मिनट इनका जीवन काल होता है और अधिक से अधिक महीनों तक, तीस दिनों तक इनका जीवन काल होता है।